कुछ पाने की हो आस-आस कोई अर्मा हो जो खास-खास आशा है great morning with your friends, Bhuvesh, Anand eिkbar, फिर आपके सामने ही है दोस्तो हम lecture number 2 में enter करने जा रहे है रहे है कि mutual fund की ज़रूरत क्यों आन पड़ी why it is necessary that we should have investments in mutual fund as compared to direct investments what are the benefits we will be discussing with that हम उसके benefits को उसके risk को और आज बड़े सारी advertisements को हम आज पढ़ेंगे और आज हम ये भी देखेंगे कि mutual fund के chapter में अगर examination prepare करना है तो मुझे क्या क्या करके जाना चाहिए क्या structure है, क्या risk है, क्या importance है क्या schemes है, क्या fact sheet है, क्या N.A.V. है और कौन सी regulations है आज का ये जो lecture है most important होने वारा दूस्ते आज का lecture अगर miss लेकिए last class का lecture अगर mix तो कुछ miss हुआ लाइफ में लेकिन आज का lecture अगर miss तो बहुत कुछ miss हो जाएब अगर आप ध्यान से attentive होके नहीं बैठेंगे मैं भुपेश आनन आप सब से I am requesting you my humble request to you that please sit straight जैसे बिल्कुल ये बैठें बिल्कुल have a spinal cord straight and please take out your registers लिखना बहुत सरूरी है आप जब तक नहीं लिखोगे आदी से ज्यादा बात आप वो समझ नहीं है अगर आपको कोई teacher बिना लिखे खाली पढ़ पढ़ की खरा रहा है बुक से highlight कर देता है और बोलता है और आप सुनते है तो पेटे समझ आएगा मैं ये नहीं कह रहा लेकर अगर आप उसके साथ साथ अगर आपको कोई teacher लिखवा भी रहा है तो वो पेइंग जादा ले रहा है पेटे बुक भी दे रहा हूँ आपको मैं भुक भी दूँगा आपको मिल चुकी होगी बुक और मैं मैं क्लास क्लास नोट्स भी लिखवा रहा हूँ तो पटे दूरों लिखने तब जागर आपको अंडर्स्टेंडिंग जादा होगी तो मैं हुपेश आनन्द आज अपनी होश में lecture no.2 security laws का paper हम कर रहे है और उस में mutual fund का chapter आज हम start कर रहे है lecture to mutual fund का हम शुरू करेंगे और बिल्कुल आप इस तरह से बैठ रहे हैं और मैंने कह दिया be happy, be jolly, be cheerful आपको खुश रहना है, आपको jolly nature का रहना है और आपको cheerful रहना है जैसे आप बच्पन में थे, चोटे थे चोटी चोटी बातों का ध्यान नहीं देते थे, और अचानक ही एकनम ही आपको देर पहले उससे गुसा करते थे, फिर धोड़ी देर पहले बात करते थे, पेटे बिल्कुल वैसे ही बन के रहा है इन ही बातों के साथ, मैं भुपेश आनद, पेटे आज का इस लेक्चर को, मैं पांच सितारा, फाइफ स्टार्स दे रहा हूं, फाइफ स्टार्स, I am giving फाइफ स्टार्स to this chapter, because this chapter is very very important, मेरे हिसाब से, ये लाइफ में अमीर बनने के लिए, पेटे अभी आपकी एज 19 to 20 years ह अगर आप सच में अमीर बनना चाहते हैं, मुझे guidance नहीं दी, मैंने फिर बाद में मेनत की और अमीर बना, अगर आप आज से चाहते हैं कि आप अमीर बने आज के 10 साल बाद, 15 साल बाद, तो मैंने आपको एक लास्ट लेक्चर में एक बात ही बताई थी, क्या बात बताई कि आप, अगर सच में आपका सपना है, सपने, सपने हम सब के हैं, बड़े-बड़े सपने होने चीए, और बड़े-बड़े सपनों के साथ-साथ, अगर आप चाहते हैं, कि आपका अगरा सपना है, अमीर बनना, अमीर बनने के लिए आपको पहली बात, अपनी इंकम में से सेविंग जुरूर करनी पड़ेंगी थोड़ा सा कंजूसी करनी पड़ेंगी आप अगर रेगुलरली हर महीने दो बर मुवी देखने जा रहे हो या आपके कुछ पर्सनल एक्सपेंस हैं आप उनको थोड़ा सा कम कर दीजिए दो बर जा रहे तो एक बर जाओ मैं बिलकुल आप इंवेस्ट नहीं करेंगे तब तक आप अमीद बंढ नहीं सकते क्योंकि इनवेस्टमेंट से ही आपको पैसव इंकम मिलने वाली है। पैसेग इंकम के लिए इंवेस्टमेंट करना कंबल से यह मैं लास लाट में वारिन भूफिक किया आपको वीडियो दिखाया था दूसरी भाग, जब आपको investment करनी है, तो you can invest directly, आप अपने आप directly भी कर सकते हैं, और indirectly भी आप invest कर सकते हैं, मैंने last class में यही दो बाद बताये थी, कि अगर आप directly investment करते हैं, तो ये कही न कहीं आपके लिए बड़ा भारी पढ़ने वाला है, क्यों? क्योंकि आप सुबह security analysis करनी पड़ेगी, fundamental analysis करनी पड़ेगी, और अगर आप ऐसे नहीं करोगे, किसी भी tip करोगे, तो आपकी महिनत के पैसे खराब हो जाएंगे, इसलिए सोच के सभल कर invest कर, सुना होगा, आपने सुना होगा, मैं आज आपको ये भी बताऊंगा, कि direct investment से बहुत ज्यादा आपने पैसे, asset management company के professionals को दे दिये, आपने अपने पैसे, asset management company के professionals को दे दिये, वो पैसे handle करेंगे, पैसे specialist को दे दिये, आप भी बताएं, Mr. E की heart की problem है, तो heart specialist के पास जाएगे, Mr. B की kidney की problem है, तो kidney specialist के पास जाएगे, Mr. C की liver problem है, तो liver specialist के पास जाएगे, ऐसे ही आपको अ मने की कार्ण पार थाक्राइऴ डें एक वागविक है तो भुट इनोग वावलाय डें इस कि लेगान्ट गोस्किल वावड सिगू हुझर्ए रहाट पीपूसिक्ल और शिग वावड और गोव्डियरित्ट वि स्के जैल ऌहलायाँ ए either you can invest directly or you can invest indirectly but it is better to invest indirectly because you can you know give your attention to that people and you can purchase the units of that mutual fund so today in the today's lecture I will be starting with मैं आज के लेक्चर में आपको mutual fund के बारे में बताऊंगा क्योंकि पिछले लेक्चर में तो मैंने ये बताया था कि mutual fund का जन्म क्यों हुआ क्या कारण था जन्म होने का जैसे भगवान धर्ती पे अफ़तार लेते हैं तो कहा जाता है धर्मत से जदा-धर्मत से गलान भवती भारता जब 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 धर्म कि आनी हुई तब तब भगवान ने अफ्तार लिया इसी तरह से जब जब जिस चीज की जरूरत पड़ी तो मैंने आपको लास लास से बताया था कि जरूरत क्यों पड़ी किसी अब मैं आज के लेक्चर में बताने जा रहा हूँ कि भाई साथ जरूरत तो ठीक पड़ी तो अब हमें समझ आगा है जरूरत है लेकिन मुचल फंड होता क्या है वत इस लुचल फंड फंड में डिसक्स करेंगे और इस लूचल फंड में आपको आपको आज अपनी करोड़ोपती की जरूरी शूरू कर सकते हो मैं आज के दस साल बाद 15 साल बाद आज आपकी यह जह है भीस साल माल लेते हैं मैटे आज से इन्वेस्ट करोगे ना तो 35 यह जह पंद्रा साल के बाद होगे और 35 यह में आपकी मेरेज हो चुकी होगी और आपको पैसों की रिकॉर्मेंट भी उस समें ज़्यादा होगी और warum अपना घर अड़क से लेना हो। शायद आपको कार लेनी हो। शायद आपको मौड़वर की चलेनी हो। शायद आपकी वाइफ कहे क्ट foreign trip में घूमला है। तो 365 साल में आपकी कुछ लो कुछ बढ़ सकती है। तो आज से ही अगर आप एक को 500 रुपे डिपॉजिट करना शुरू कर दो, 500 रुपीज डिपॉजिट करना शुरू कर दो, और लोगों का भला भी करो, एक कोर्स करने के बाद, Association of Mutual Fund of India या National Capital and Financial Markets, NCFM का कोर्स या NSE का कोर्स, आप Basic Module से ही शुरू कर दे, या Mutual Fund का मौट्रिंग करें, तो आप Broker बन सकते हैं, और Broker बन सकते हैं, तो लोगों के Mutual Fund में मदद कर सकते हैं, उनकी Investment करा सकते हैं, दो पाते होगी, एक तो उनका भला होगा, और एक आपको Broker बिलेगी, मैं तो कहता हूँ, अगर आपको Broker बन सकते हैं, तो कोई बात हैं, आप अपने पैसे तो खुद तो इन्वेस्ट कर सकते हैं, और अपना भला खुद तो कर सकते हैं, तो आप यह समझ लीजिए, कि 15 years के बाद, अगरो Mathematics को देखें, तो कहीं न कहीं यह को रुपए में, लाको रुपए में बात चली जाएगी, तो आपको इन्वेस्ट करना चाहिए, यह आदर अपने में डालने, आज से ही, और इन्वेस्ट करने के लिए, आपको पता होना चाहिए, what is mutual fund, आपको यह पता होना चाहिए, पहली बात में यही बताने वाला हो, फिर आपको यह पता होना चाहिए, what are the pillars, what are the pillars of mutual fund, कि mutual fund का structure है क्या, फिर आपको यह भी पता होना चाहिए, कि what are the advantages of mutual fund, what are the risks involved in mutual fund, what are the schemes involved in mutual fund, यह सारी बातों को जो जो आपको पता होना च चाहिए, मैं आज आपको बताने वाला हूँ, तो प्लीस दिल ठाम के बैठिए, रजिस्टर बाहर निकाल लेजिए, हाइलेक्टर अपने पास रख लेजिए, कमर सीधी कर लेजिए, और जो जो मैं बताऊं, उसको लिख लेना जादा समयदारी मत दिखाना, भाई साब, अपनी handwritten slides दूँगा, वो आपको लिखनी है, वो बिटे ना तो मेरी book में, ना किसी और जगया मिलेंगी, मैंने खुद बनाई है, उसके बाद मैं आपको कुछ websites या कुछ videos दिखाऊंगा, और फिर last में, fourth point में, मैं आपको अपनी book दिखाऊंगा, बिटे इतना कुछ करू कि अगर एक इंसान के पास, एक कॉमन पीपल के पास, एक आमादगी के पास, if this mango people, they don't have the skill, they don't have the competence, they don't have the knowledge, then they can, you know, invest mutually, they can invest mutually in a trust which is named as a mutual fund, when I say mutual fund, it is a composite of two words, one is mutual and second is fund, when I say mutual, it is a mutual means, it means, हम सब का, mutually, we all belong together and that fund is a, is a being a contributor by these mango people, they can be rickshaw owners, they can be vegetable owners, they can be a business man, they can be a vegetable, they can be a middle man, they can be a Mokesh Amani, they can be, you know, Narayan Bhutti, as the case may be, we are not concerned कि कौन invest कर रहा, कर कोई भी सकता है, पांच सुरोपे पांच हजार कर सकते हैं, मैं तो कहता हूं पांच करोर पांच कर सकते हैं, क्योंकि कुछ कर सकते ह पर पस जो है, एक अजार कोरोण का हो सकता है, किसी भी mutual fund का, अब यह जो mutual fund में पैसे गए, तो पैटे, इसके कुछ pillars है, वो हम सीखेंगे, next class में, खाली में बता रहा हूं, एक company होती है, जिसका नाम है, asset management company, और उस asset management company में कुछ professionals होते हैं, और वो जो professionals होते हैं, पैटे, वो आपके पैसे को कही ना कहीं इन्वेस्ट करेंगे, as per the investment objective, as per the scheme, जिस scheme में आपने इन्वेस्ट किया है, महुष टेटेल में नहीं जा रहे, लेकिन हाँ, इन्वेस्ट करेंगे, अलग-अलग schemes में करेंगे, पैटे, अलग-अलग baskets में रखेंगे, कहते हैं, don't put all eggs in one basket, ए कि मैंने financial management के lecture में, chapter 9 में बताया, what is the meaning of portfolio management, what I mean by, what I mean by Harry Markowitz, what is Harry Markowitz, what he want to say, Harry Markowitz is a father of portfolio management, वो यह कहता था, कि भई, उसके माता प्यता का दिहान दो गया था बच्पल में, और वो अपनी दादी जी के साथ रहता था था यूरोप में, वो उसकी दादी जी अंडे बेचने का काम करती था, पैटे को रोल रात को देखता था, उसकी दादी जी अंडे एक basket में पढ़ देते हो, तो पैटे दादी जी ने बता क्या था, कि बिल्ली तो आएगी, बिल्ली को में रोगी नी सकती, रिस्क होगा, सुनामी आएगी, अर्थ को गा सकता, कुछ भी हो सकता, बिल्ली आएगी हो, अगर एक ही अंडे, एक ही basket में पढ़े होगे, तो पूरा जवट्टा म आ रही हो, पूरी basket गिर गाएगी, तो मैं क्या कर रही हूँ, मैं क्या कर रही हूँ, अंडो को अलग-अलग basket पर रख रही हूँ, जिससे बिल्ली जब आएगी, तो एक ही basket गंडे टूटेंगे, बाके तो बच जाएगे, इसका मतलब, यह जो fund manager होगा, यह जो AMC का head होगा यह जो professionals होगे, वो आपके पैसे को ऐसी जगे invest करेंगे, 10-12 अलग diversified कर देंगे, एक जगे नहीं, अलग-अलग pocket में, जैसे आपके पास पैसे बड़े हैं, आपके पैसे हैं, और आप दिली से आनरा जा रहे हो, और एक ही जेब में आपने 5-10,000 रुपे रख लिए, 22,000 के पैसे हैं, अगर आपने उपर वाद ही प्रोकेट में रख दिये, और एक ही जेम में रखे, तो चोर तो आएगा, आप चोर को अन्ट्रोल ही कर सकते, तो चोर जब आएगा, और आपने एक ही pocket में सारे पैसे रखे होगे, तो पीठे, पूर ही pocket चोर ही हो जाया है, तो आपक वो पैसे आपको अलग अलग पॉकिट में सॉक्स के अंदर आगे पीछे उपर पीछे डिस्रिबूट करके रखने चाहिए कि अगर चुरी होगी तो एक ही पॉक्रिस चुरी होगी ना बाकी तो बचे जाएंगे आप मेरी बात समयरें तो मैं आज आपको यही पताने जा रहा हूं कि वो जो फंड मैनेजर है अलग-अलग स्कीन्स में इंवेस्ट करेगा उसमें रिटर्न मिलेगा और वो रिटर्न में इन यूनित होड़र्स को इन लोगों को इन इंवेस्टर्स को इन मैंगो पीपर को मिल जाएगा तो मैं भुपेश आनंग क्या पताने जा रहा हूं पैटे मैं आज आपको यह बता हूंगा कि आप मैं यह कहना चाहता हूं कि आपको कुछ न कुछ education भी एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा जो आप कोर्स करने है मैंने कहां M.D. का पेपर दीजिए मैंने कहां N.C.F.M. का दीजिए तो चलिए दोस्तों हम सुरू करते हैं कहानी किसमत की आप सभी concept number 1 लिख रहे हैं सब बच्चे लिख रहे हैं मैं सभी लिख रहे हैं सभी लिखेंगे सभी लिखेंगे following is the flow chart मैं एक flow chart बना के दिखा रहा हूं और उससे पहले आपको मैं वीडियो दिखाना चाहता हूं कि एक्चुली वे future mutual fund क्या होता है सुनते क्या है शर्मा Life history, portrayal !! । Isn't it ugly or राल no shopping तुमीश वे अग। na क्यों मैश्व प्रड़ल Jenda spi mutual fund 30 लाए प्रण मैं और इसे एक वीडियो डिःवा जो टेक्स शेविंग सेम ऐसे इंपर डिंटे सिंट है ऐसे एक सिंटेंगे सिंट सिंट ऐसे इसरे इसरे इसे ऍोल्ड किम से एसे यहीआ से इसे प्रेशी हैं हजाब तरह की स्कीम से हम सब को डिसकर्स करेंगे, मैं जस्ट आपको यह बताना जाता हूँ नहीं mutual fund का actually meaning क्या है, why we want to invest in mutual fund, देखे रहा एक अपने बेटे से क्या कह रही है उसके विगाँ होने से पहरण है, शादी के बार एक मा अपने बेटे से कह रही है, जिसकी शादी बने वाली है, देखे अपना experience बतारी है शाटी के बाद जिम्मे बारख्यां पढ़ी हमारे मारे साइपी शुरू करो साइपी यही मैं कह रहा हूँ आप अभी साइपी शुरू करो 500 रुपे के हिसाब से डिपोजिट करना अभी से करो 500 रुपे कोई बहुत बड़ी चीज नहीं आपके लिए आपको मालूम है अगर है तो आप जो खर्चा करने उसको कम कीजी आप अपने पैरेंट से पैसे लेने मुझे पता है लेकिन बिटे वो पैसे वेस्ट जा रहे हैं आप बिल्कुत समयधारी का काम करें कि दस साल के बाद मुझे याद करेंगे कि किसी बंदे ने सला दिती आपको तो देखिए मम्मी अपने बेटे को गया से मुझे आप शोर माँ शोर को हम भी ने थे इनको लेके की पड़े-बड़े मूच्छे आवां के वोरीं भी थे लेकिन वक्तवी साथ तोस्ती हुई और थिरोसा भी बढ़ता गया प्यार और धरोसा नभेटा धीरे-धीरे बढ़ता है प्यार और धरोसा धीरे-धीरे बढ़ता है mutual funds में SIP दवारा निवेश करें अखिरबात किस्तौ में ही बंती है SIP बात बने किस्तों में यह 14 अक्षर हैं, अगर आध्यान से देगी, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, मो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चूदा, अगर आध्यान से देगी, गजार की जोक्रिमों के आधीन है, कितनी अची मैडम है, और आपको संधार हैं कि invest your money, मेटे, जो फट में invest कीजी होई कि जो कितनी अची मैडम है, और आपको संधार हैं कि तो चूज यूर फट आट इस आपको यूर रिस्क अपटाइट, इतना इसका मतलाब, आप जितने रिस्क ले सकते हैं, उतना उस के जाथ की mutual fund लीजिए. Let the fund manager, अभी हम देख थी किंगे fund manager को होता है, AMC क्या होती है, की के जी? Please spread your wealth across the industry sector. That fund manager will spread your funds, you know, don't put all eggs in one basket, अभी अभी पताया हैं को. With regular reviews and frequent updates, अभी रिख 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 रिख. हुराइबाद रिख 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 रिखु को डिख रिख. Invest in mutual fund and minimize your efforts. आप यह दियान सो शुनना है देखे देखे यह बात अभी बडी प्यारी से जो आप बोले बाले है अब यह सुखना बैटे, mutual fund investments are subject to market risk. हमने अभी यह रेखना है कि क्या यह बोलती जारी है madam? Read all schemes related documents carefully. जोधा अक्षना बैटे, mutual fund investments are subject to market risk. इसका मतलब आप जो invest करेंगे उस mutual fund में भी, market अगर गिरती है तो आपको units की value भी गिरेगी. ऐसा नहीं है कि आपकी value भी गिरेगी. इसलिए हम कहरें, Read all schemes related documents carefully. आपको जोभी scheme आपने ली, जोभी select ही, उसके documents को ध्यान से पड़ो. अभी हम सीखेंगे इन सब बातों में, सभी बाते सीखेंगे बैटे, सारी बाते सीखेंगे, आये थोड़ा सा पहले लिख ले, फिर धीर धीर explanation करेंगे, थोड़ा सा प्यार, थोड़ा सा magic, बस हम इसी तरह से life को लेके चलेंगे, थोड़े videos, थोड़े book, थोड़े चर्चा, और थोड़े class notes, तो आप class notes बनाना जुनु करदे, lecture two, mutual fund, concept number one. Following is the flow chart, पैटे मैंने flow chart कहा कहा, which shows the whole idea, that what are the things which you should know, in regard to mutual funds. मैं आया जी, मैं एक flow chart आपके सामने अभी बनाने वाला हूँ, और flow chart की रूप रेगा कुछ इस तरह से होने वाली है, मैं पहले meaning of mutual fund बनाऊँगा, फिर types of mutual fund बनाऊँगा, फिर तीसरे box में मैं चार questions लिखूँगा, और उन चारह questions का answer करने के लिए, मैं नीचे 4 step लिखूँगा, step 1, step 2, step 3, step 4, इसी तरह से उसके बाद last में मैं objective लिखूँगा, पहली चीज मैं लिखने वाला हूँ, एक meaning of mutual fund, फिर दूसरा, types of mutual fund, फिर तीसरा, four questions of mutual fund, फिर छोथा, steps of mutual fund, पाच्वाँ, what is the objective of mutual fund, तो मैं पूरे इस 7-8 lectures के श्रिंकला में, मैं आपको practical भी कराने वाला हूँ, I will be doing practical, I will be telling you these points, I will be answering these four questions, and what are those four questions, what is the introduction, what are the types of mutual fund, what is the objective of mutual fund, पाच्वाँ पहली चीज, आपको ये वाला box लिखना है, जिसका नाम है, introduction of mutual fund, or meaning of mutual fund, so mutual fund is a trust, which pools, the savings, mutual fund is a trust, which pools the savings of investors, mutual fund एक trust है, mutual fund एक trust है, mutual fund एक trust है, जो investors की savings को pool करता है, जैसे swimming pool, swimming pool में बहुत सारा पानी होता है, और आप उसमें नहाते हैं, उसमें नहाते हैं, इसी तरह से, mutual fund is a pool of funds, corpus होगा, 1000 करोड का, जिसमें हर व्यक्ती ने, छोटे, बोटे, बड़े, रामू ने, चाचा जी ने, फैंटम ने, भुगेश अमानी ने, रिक्षा वाले ने, सबजी पेचने वाले ने, भुगेश अननने, कुछ पैसे अपने हिसाब से invest की होंगे, और वो इतना बड़ा fund बन जाएगा, और उस fund में, हम investors के लिए काम करेंगे, कि that is the M-Mutual Fund, तो दूसरा box लिखने जा रहे हैं, दूसरे box में, मैंने लिखा है, Types of Mutual Fund, सभी बच्चे लिखेंगे, सभी लिखेंगे, Types of Mutual Funds, कि Mutual Fund के कितने Types होते हैं, जैसे मैं कहता हूं, मैं आपसे कहता हूं, Types of Pizzas, Domino's Pizzas, कितने तरह के Pizzas होते हैं, तो आप लिस्ट बजा सकते हैं, मैं ऐसी तरह से कह रहा हूं, अगर मैं Mutual Fund को broadly Divide करना चाहूं, schemes तो 1000 तरह के हो सकती हैं, investment objective अलग अलग जड़ा के हो सकती हैं, मैं उस detail में भी नहीं जाना, मैं कह रहा हूं, आप मोटा मोटी बताइये, कि Mutual Fund के टाइप कितने हैं, तो पटे देर आप टू टाइप्स आप मूचल फंड, one is open ended, and second is close ended, एक होते खुले हुए, खुले हुए, हाँ, जो 24 घंडे खुले रहते हैं, पटे आपको पता है 7-star hotel में, और 5-star hotel में क्या difference है, पटे एक difference है, 7-star hotel में, आपको उसके कुछ restaurants, और कुछ cafeterias, हमेशा open मिलेंगे, 24 by 7 open मिलेंगे, तो जब cafeteria और 5-star hotels, 24 by 7 open होते हैं, तो पटे हम कहते हैं, ऐसा hotel, 5-star के नामक से माना गया है, उसको कहते है open ended, इसका मतलब ऐसे mutual funds, जो कभी बंद नहीं होते हैं, बंद नहीं होते हैं, मतलब आप जब मर्जी fund manager के पास जाएं, किसी भी period में जाएं, units purchase करें, और आप आँ जाएं, और कभी भी जाकर exit कर सकते हैं, कभी भी entry कर सकते हैं, इसका मतलब opposite है, जाएं ब्रोपन, जैसे भजपन में विपीत अर्थ थक करते थे, ब्रोपल करते थे, वाट ऑप बंद अब आप कहते थे रात, सुभाव शाम, अच्छा बुरा, तुमा ओगो ओब ऑपंदेड, close-handed these are the opposite words when I say open-handed it means that fund which is never closed you can directly go to the fund manager of that AMC you can directly pay the charges of that units and you can directly buy those units after paying the charges that is named as a open-handed mutual but the point is there's a difference between open-handed and close-handed close-handed those are the ones that are opened for a particular period and they are closed for some period this means if you have to take the units from fund manager then you have to go to the time duration which has mentioned that issue opens on issue closes on then you will go into the period and then you will go to the units and you will find the unit for a month, so you can go to the fund manager then you will go to the hospital and then you have to go into the stock exchange then you have to go to a stock exchange now I repeat that close-end means when the shutter opens the moment and it will be closed to the door once you open it, you will go to the door when you are closed it will not go to the fridge when you are closed at the door close-ended means when the shutter opens the door or बति हो नहता है और वे प्यार चाहिए प्ता है in particular we have a time you know. So after that time you cannot redeem it directly with the fund manager. It can be redeem within that particular period or you can purchase it within that particular time period which is there. Otherwise you cannot sell it or you can buy it from stock exchange. So there are two types of mutual funds. One is open ended and second is close ended. मैं आपको पताने जाना हूं तीसरा स्टेप जिसमें मैं आपसे चार बातें पूछूँगा हाँ पेटे मैं आपको पूरी जानकारी आपको जो पूरी जानकारी जो आपको पता होनी चाहिए मैंने उसको मेंचन कर दिया तो आएजी चार कोश्टन्स हम आपके सामने लिखने वाले हैं पेटे मैंने यह चार कोश्टन्स लिख दिये पेला कोश्टन है वड़ाई सिंपल सा था मैं आपसे कूँछ हूँगा की बाई मुचल फटन भी एक मैडम बदा रही थी वटा दाद्वांटेजिस अव नुचल पर मैंने रोटा चोदा पढ़ना रिस्क इनोर्ट इन दाद mutual fund slash advantages of mutual fund slash risks involved in mutual fund पेला कोशन दही हो गया तो पेटे आप लिके बॉक्स बनाकर चार कोशन काशन काशन करेंगे question number two what are different schemes of mutual fund? what are different schemes? अभी पताया था मैडम ने भी पताया, वो smart वाली मैडम, वो smart वाली मैडम ने भी पताया कि there can be different types of schemes of this. हाँ, उन schemes को invest करने के लिए आप सिप प्लान ले सकते हैं वो जो ममी पजा रहे थी अपने बेटे को शादी सी पहले तो पेटे आप उसके लिए investment के लिए SIP ले सकते हैं, सब सिर्फिंगे, सब सिर्फिंगे वो आपके सिर्फ को करवा ही दूँगा class होते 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 पहला question लिए लिए, what are the advantages, risks involved or the players of mutual fund? first question, पेटे मैं highlight करते हैं, पेटे पहला, what are the advantages, risks or players of mutual fund? question number two, what are the different schemes, पेटे बड़ा important है कि कौन कौन सी schemes है, वो depend करता है कि growth scheme है, income scheme है, आपको मैं बता हूँ और schemes कैसे निकालते हैं, अभी देखेंगे question three, what are the components of fact sheet, यह सची important है यह को पता होना ही चाहिए, fact sheet क्या होती है, पेटे यह छुपी गया, वैसे मैं कह रहा हूँ, उसका नाम है fact sheet, fact sheet, हाँ, fact sheet का मतला है, सच्चाई वाली sheet, सच्ची sheet, तो उसमें sponsor को होना है, registrars को होना है, NAV कितनी है, expense ratio क्या है, entry load कितना है, exit load कित what are the regulations of mutual fund, mutual fund की regulations को है, तो यह चार questions के अगर आपने answer दे दिया, तो समय लीचे आप ज्यानी कहलाएंगे, आप समधार कहलाएंगे, और आप easily mutual fund को invest भी कर पाएंगे, और लोगों को समधा भी पाएंगे, तो पेटे मैंने कहानी स्टार्ट के थी, introductions है, introduction of mutual, फिर second point मैंने बत पाया, types of mutual fund, फिर तीसरी बार बताई, there are four questions of mutual fund, now to answer those four questions, I have to take five, four steps, पेटे, मैं आगया जी पांच में स्टेप में, मैं आगया जी फोर्ट स्टेप में, answers करने के लिए, मुझे चार स्टेप लेने पाएंगे, बस यही आपको करना है, यही आपका सलेबस है, यही यान प्र करना है, अगर आपने इतना ग्यान प्राप कर लिया, तो यकीन मानिये, आपका, easily, सब कुछ clear होने बारा है, तो first step लिए, मैं पहले question का answer करने के लिए, पहले step लिए, पहले question, हाँ, पहले question क्या था, what are the players, who are the players, और what are the advantages, और what are the risks involved in mutual fund, मैं आपको बता हूँँगा, पहले structure of mutual fund, पहले बात के लिए, structure of mutual fund, आपको structure बता होना चाहिए, की players of mutual fund, की mutual fund के की players को उन से बता है, और उसके बाल, what are the advantages of mutual fund, and what are the risks involved in mutual fund, so these are the four points, which I should be aware of, to answer question number one, and when I answer question number one, or I will take step number one, then I will move to, step number two, then I will move to step number two, step one के बाद step two आएगा, और step two के बाद मुझे step three लेना पड़े, और step three के बाद मुझे step four लेना पड़े, so I am Bhubesh Anand, पहले step one में हूँ, और step one में मैं की question बाद का answer कर रहा हूँ, what is mutual, what are the evolution of mutual fund, advantages of mutual fund, pillars of mutual fund, players of mutual fund, spillers, spillers का मतला भी बताएंगे में बताएंगे में, I will be telling you, second step is, what are the schemes available for mutual fund, what I mean by income fund, what I mean by growth scheme, what I mean by balance scheme, what I mean by hybrid scheme, what I mean by tech saving scheme, what I mean by gold scheme, what I mean by realist, पैटों सारी schemes discuss करेंगे, तो आप प्लीज लिखें step number two में, income oriented scheme, list बहुत लंबी है, मैंने थोड़ी से लिखके छोड़ दिया, income oriented scheme, growth oriented scheme, इसका मतलब अगर आपकी age, old age है, तो आपको income oriented जाएंगे, क्योंकि आप work तो कर भी रहें, आपको regular पैसे जाएंगे, घर्चा पानी के लिए, तो वो लोग income oriented में जाते हैं, अगर आपकी यंग है, जैसे आप यंग है, शीला की जवानी, तेरे हात ना आनी, तो आपको growth schemes चाहिए, क्योंकि आपको income नहीं चाहिए, अभी आपको growth चाहिए, capital appreciation चाहिए, तो there can be different types of schemes, income scheme, growth scheme, hybrid scheme, tech saving scheme, लिख लिख लिखना real estate funds, पेटे, ही मैंने question number two बताया, step number two, अब मैं आगाई जी, step number three में, energy, fact sheet के बारे भी क्या बता होना जी, जैसे हमारा question three क्या था, what are the components of fact sheet, उसमें components में हम लिख रहे है, net asset value, energy, expense ratio, entry load, exit load, HPR, holding period return, YTN, yield to maturity, तो पेटे, आपको ये चार-पांच बातें पता होनी चाहिए, किस में, step number three में, what are the components of fact sheet, अब fourth point में आगाई जी में, what are the regulations of mutual fund, पेटे, दो regulations discuss करेंगे, एक से भी की mutual fund regulations, और दूसरा से भी की कौनजी, कौनजी, LODR, listing obligation disclosure requirement regulations, तो mutual fund के chapter में मुझे introduction पता होनी चाहिए, type पता होने ची, पहल से इड्वालेघेज, प्दूसरा scheme पताउन ची लॉजिक्स पता होने ची, तीतरा fact sheet पताउने ची, मैं live लेकर जाओं आपको और fact sheet पता होने ची और fourth क्या पता होना ची? regulations. पेटे, जब जिस सब पता होगा, तो मुझे एक बाद बाद पता हो निचे, what is the objective of any mutual fund? क्या लगता है? आपको क्या लगता है? मैंने आपको व्यूस निखाए, आपके हिसाब से, what is the objective of mutual fund? पेटे, एक यह objective है, to maximize the wealth of unit holders. properly invest करना, adequate time पर invest करना, adequate time पर exit करना, value maximize करना, wealth maximize करना, assets maximize करना, तो ultimately net asset value increase होगी और unit holder अमीर बन जाएगा, यह तो objective था, अमीर बनने का, तो प्रीज लिखे, objective of mutual fund, to maximize the wealth of unit holders, to maximize the wealth of unit holders, to maximize the wealth of unit holders, ठीक है, आए, मैं घुपेश आनद, concept number, तू में आपको लेकर चल रहा हूँ, आप सभी मेरे अपने हैं, मुझे मालूम ले, हम इस्वामी mutual fund का introduction करना है, lecture 2 है, एक बच्चे को नीद आ रही थी, उसको थप्ड़ मारने का मन करना है, मैं यहाँपर ख़ड़ा होके प्ड़ा रहा रहा हूँ, जा मैं आपको बिटीज कर दहारा हूँ, मैं आपको वीडियो लिखा रहा हूँ, मैं आपको ड्राम घर लेकर हूँ, an organization, mutual fund एक trust है, mutual fund एक organization है, that pool, that pool, that pool, resources, savings of number of investors for the purpose of investment. पेटे, पेटे, number of investors की savings को, number of investors की savings को, पेटे, वो pool करता है, pool करता है, इकठा करता है, उस घड़े में इकठा करता है, पेटे, जैसे दूद्ध की मलाई होती है, मलाई कठी करके, हमारे घर में parents, मम्मी क्या करती है, ते गलग से पतीले में रखती रहती है, पेटे, सारे पैसे, सब ke, चोटे ke, मोटे ke, चाचा के, चोधरी के, फेंटम के, बतीजे के, सब के पैसे लेता है. उनका एक, फंड बनाता है, भुल्लक बनाता है, और उसके पाद, उसमें मत्दराशू करता है, वीटे, दाट इस अ मूच लोगे, mutual fund is an organization that pool resources, savings of number of investors for the purpose of investment. B point, those investors buy, वो जो इन्वेस्टर है, वो बाय करते है, क्या करते है, खरीदते है, क्या खरीदते है, यूनेट्स, शेर्स नहीं, शेर्स नहीं, पेटे, शेर्स कंपनी में परचेस किया जाते है, यहां पे यूनेट ओल्डर्स है, तो दोज इन्वेस्टर्स या इन्वेस्टर्स या इन्वेस्टर्स बाय उनेट्स अपटिकलर mutual fund scheme, अब schemes बड़ी जारी होती है, अब भी बताई, tax saving scheme, gold scheme, real estate scheme, incorporated scheme, growth scheme, अलग अलग तरह की schemes है, वो डिपेंड करता है कि आपको objective क्या है, आपकी age क्या है, आपको marital status क्या है, आपकी risk bearing capacity क्या है, वो मैं सब बता हुआ, अभी लिख ले, these investors buy units of particular mutual fund scheme, that has defined investment objective and strategy, जिसका एक defined objective है, ओ strategy है, तभी तो बोला था, please read the documents carefully, वो चोदा अक्षर, जैसे धाई अक्षर प्रेम के, वो चोदा अक्षर किसके, mutual fund में investment करने के, तो चलिये जी, V point लिख लिया, आगे, C point, the money first collected, जो पैसे इकठे होगे, गड़े में, गड़े में, हाँ, जो पैसे गड़े में इकठे होगे, अब इस गड़े के अंदर, गड़े के अंदर ये पीली चीच सोना है, पैसे है, अहां, अहां, अब क्या होगा, इसका एक fund manager होगा, जो AMC का head होगा, अब इसमें से पैसे निकालेगा, और कहीं पर इन्वेस्ट करेगा, पैसे इन्वेस्टमेंट से ही बढ़ने, इस बाग को गाड़ बांद के समय लीजे, जब तक मैं इन्वेस्ट नहीं करूँगा, मैं गरीब बन जा हुआ, बिकॉस अफ इन्फलेशन, तो जो जो common people ने इसको पैसे दिये, आम आदमी नहीं, उसके बाद इसने क्या किया, उसको इन्वेस्ट किया अलग-अलग कंपनीज में, एस पर इन्वेस्टमेंट अब्जेक्टिव, डिवेंचेस में, बनी मार्केट इंस्टूमेंट में, एट्सेक्रा, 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 और उसमें से सारे ना तो भूल अच्छे होते हैं, ना सारे गंदे होते हैं, कुछ अच्छे होते हैं, कुछ गंदे होते हैं, आप उनका average कहते हैं कि हमारे 50% आ ही जाएंगे, बिल्कुल उसी तरह से, पेटे हम law of average निगा लेंगे, law of weighted average, law of simple average, ये दुनिया average पर चल रही है, पेटा, average पर अगलाग schemes में, उसमें से कुछ schemes के shares, या जो investments होंगी, उनकी value बढ़ जाएगी, कुछ schemes की कम हो जाएगी, तो वो जो return आएगा, आपको देदेगा, क्यों? क्योंकि आपको उसके माली को, आपको unit all लगो, तो C point के बाद लिखे, D point, the income earned, through these investments, the income earned, through these investments, पेटे, income दो तरह की हो सकते है, एक revenue income, जैसे आप 11th class में थे, expense आपको पताया थे, accounts में दो तरह की हो सकते, there can be two types of expense, one can be revenue expense, second can be capital expense, those expenses which are recurring in nature, which are related to operation, are named as revenue expenses, but those expenses which are non-recring in nature, are named as capital expense, similarly there can be two types of incomes, one is recurring income, and second is capital income, that income which is recurring in nature, dividend income, so that investor can have two types of, two flavors of income, one is the capital flavor, and second is the revenue flavor, revenue income, and capital income, that will be distributed by fund manager, that is the head of AMC, to the unit holders, so be point looking, the income on through these investments, and capital appreciation is shared by, shared by, shared by, shared by, shared by, unit holders, in proportion, to the number of units owned by them, to the number of units owned by them, वैटे जितनी मेरे पास ownership होगी, उस हिसाब से मुझे इंकम बिल जाएगी, कुछ इसमें घवराने की बात ही नहीं, आये आये, आये, मैं भुपेश अनन, वैटे आज मुझे चार कंसेप्स ही बताने बस, मैं कंसेप्स नमबर थ्री में आ रहे हैं, मैंने पहला concept बताया, flow chart, कि मुझे mutual fund में करना क्या है, mutual fund क्या होता है, उसके introduction क्या होती है, types of mutual fund के है, 4 questions कुन से, 4 steps कुन से, objective क्या है, फिर मैंने आपको उसके बारे में कुछ लिखवाया, concept number 2 में, अब मैं आ रहा हूँ, concept number 3 में, concept 3, कमाल का concept है, पेटे की process बताएगा, आपको जो मैंने अभी तक बोला है, ही pictorically समझाएगा, that what is the process of a mutual fund, तो लिखे जी concept number 3, following is the flow chart of the process of mutual fund, पेटे पहला, पहला, first, first step है पेटे, investor is the owner, फिर वो mutual fund में इन्वेस्ट कर रहा है, उसके बाद mutual fund, as per as objective, capital market में इन्वेस्ट कर रहा है, और फिर return हा रहा है, और फिर वो return, investor को पे किया जा रहा है, तो पेटे, there are four steps, investor as a owner, mutual fund, में investment, mutual fund की investment, वो इंवेस्ट कर रहा है, फिर mutual fund का फंड मैंने इसन वेस्ट रहा है, उसके रहा है, उसके रहाँ रहा है, ब Under the return is being distributed to the unit holders, that is named as process of mutual fund, I hope you are writing it out, don't be more smart, you know, don't try to be oversimart, please write it down, this is for your benefit, you have to write in the class books, you can compare, any of the lecture there, people are, teachers are not keywords are you not worried whether you are adding class words or not they are just delivering the lecture Let's move to concept number 4 last concept of today's lecture that is what is the objective of the Mutual Funder I've just told you, मैंने आपको अभी भी बताया, कि किसी भी mutual fund का एक ही objective हो जाता है, कि जो उसके investors ने trust से पैसे दिये, trust मतलब विश्वास से पैसे contribute किये, उनका विश्वास ना तूटे, पेटे, fund manager की ये duty बन जाती है, कि उसका जो asset है, जो unit holders है, उनकी जो values है, units की appreciate करें, जब appreciate Automatically, वो unit holders अमीर बन जाएंगे और खुश हो जाएंगे, तो जब वो खुश होंगे, तो वो अपनी खुशी आगे सबसे सबसे share करेंगे, एक बच्चा कहता है, क्या मतलब तर समय नहीं आ रहा है, मैं समझाता हूँ, पहले आप समय लीजी, फिर लिखेंगे concept number 4, मैं आप से यह कहने जा रहा हूँ, कि आप यह बताईए, कि जब आप जिस दिन बहुत ज्यादा खुश थे, सोचिए, सोचिए, उस दिन आपने क्या क्या किया था, मैं repeat करता हूँ, आपका result आया था foundation का या किसी भी paper का आप पास हो गये थे, और आप बहुत खुश है, सोचिए अपन आप जब खुश थे ना, तो आप ने अपने खुशिना सब के साथ ना शेयर की थी, हाँ, आपने बताया था, कि आपने गाड़ी ले ली, आप खुश है, या आपने स्कूटर ले ले लिया, या आप किसी एक्जाम में पास हो गए, आप बहुत सालों से किसी दोच से नहीं आपने उसको भी फोल करके बता दिया, आपने रिक्षे वाले को बता दिया, आपने सब को बता दिया, आपने अपने परोसी में गराम पहरी रहती है, उसको भी बता दिया, आपने अपने गर्ल्फरेंड को बता दिया, आपने अपने बार्फरेंड को बता दिया, कि मैं प मैं पास, मैं पास, मैं पास, मैं पास, मैं पास, पैटे're, इनसान की एक फितरत होती है. क्या फितरत होती है? कि जब वो खुछ होता है तो आपनी शेयर करता है खुशी है. जैसे आपने कहीं से दई भले खाए या छोले बूूरे की प्लेट खाई और आपको बड़े टेस्टी लगे चोले बुदूरे उसका अचार आमले का हरी मिर्च का बहुत अच्छा लगा तो बैटे आप क्या करेंगे मुझे बताइगे बले आप मेरे दोस्त हैं मैंने आप से नहीं क्या किया आप खोदी बताएंगे कि भुपेश आनंद मैं आज उस यह मैंने आप से पूछा तो नहीं लेकिन आप खुश थे आप सैटिस्वाइड थे तो आपने वह खुशी मेरे साथ शेयर गी अचा आप यह बताई जब आपने मुझे बताया तो अगर सबोस करते मेरा भी उस गली में चक्कर लगा कभी फ्यूचर में और मुझे आपने बताया हुगा है तो मैं भी छोले गुटूरे खाऊँगा जब मैं खाऊँगे मुझे अच्छे लगेंगे तो मैं अपने दोस्तों को बताऊँगा मेरी पात आप समझ पा रहे हैं अल्टिमेटली क्या होगा वह छोले गुटूरे की दुकान मशूर हो जाएगी हमारे यहा पुरानी दिल्ली गी छोले गुटूरे मशूर बिटते हैं वह अपनी प्लेट का प्राइस बढ़ा देगा पहले 50 रुपे के देगा फिर 70 के देगा फिर उसके नकरे बढ़ जाएंगे इसी तरह से आप मुझे बढ़िए जब एक कंपनी एक फंड मैनेजर ब्यूचल चाहा इंवजमेंन किरेंगा टैमली इंवस्टमीं करेंगा तो अirk Así25 उस लीजल फर्ंड के प्रोफिट्स करनें को मिलेगा किसको उनिट होल घर अगर ग्र बदाए मोगैंबो खुश होगा या दुखी होगा, बेटे खुश होगा, और जब यूरिटोंडर्स खुश होगे, तो वो अपनी खुशी आगे सबके साथ शेयर करेंगे, और जब वो शेयर करेंगे, तो वो लोग भी इसी मुचलखन को खरीदेगे, अगर उनको इन्वेस् में इन्वेस्ट करो, शायद के उसी में करोगे, और एंटी में टिनी दिमांड बढ़ जाएगी, और अगर वो अगर वो अगर वो खुश होगा, तो पेटे हमारी एंट्री हमारी लिमिट्री उनिट्स हैं, मार्केट को सल्कुलेट हो रहे हैं, और दिमांड इंक्रीद हो अगर वो खुश हो जाएगे, और जब प्राइस बढ़े ला तो पेटे आप बताओ, इनिट अब अमीर नहीं बन जाएगे, तो इस इस अब जाएगे, तो पेरी बार आप समाज़े रहे हैं, आएए, अब एक पार लिख लें, फिर आपार चलेंगे, पेटे, बीचल फंड के objective को समझते हैं, concept no. 4, आज का last concept है, objective of mutual fund, it is to provide an opportunity to small investors, to acquire property in the form of units, without much difficulty, without much difficulty, पेटे आपको इसमें कोई DMET अकाउंट उपन करने के दुरूरत नहीं है, प्रूचल के अगर उनिट्स लेंगे है तो खाली पैन काड होना चाहिए और चेक होना चाहिए, बस इससे आप पूचल करने के दुरूरिस रेज़ेट पर भी तो मैं आपको कहा रहा हूं कि आप इन्वेस्ट की जी बोट फायदे में रहेंगे, तो मैंने लिखा, without much difficulty, okay, small investors, पैटे, छोटे-छोटे, गरीब, common इंसान, ठीके जी, that provides, क्या, regular, that provides regular growth, safety, पैटे, यह benefits है, मुचल करने के, हम एक lecture में डिसक्स करेंगे, what are the advantages of mutual fund, हम डिसक्स करेंगे, पैटे, अभी दी कराना, अभी मेरे को objective बताना है, what is the objective of mutual fund, it is to provide an opportunity to small investors, to acquire property, in the form of units, without much difficulty, that provides regular, लवातार, बड़कर, growth, safety, liquidity, and diversification, don't put all eggs, in, in, one basket, तो पैटे, मैं इस समय गुपेश अनर, आपको objective of mutual fund बताने जा रहा हूँ, objective क्या हूँ, it is to provide, हमारा objective है, saving objective है, वो system, वो economy का भी ग्रोई नहीं कर सकती, जहाँ पर investment नहीं हो, savings को investment में convert करना ही, most important है, so it is to provide an opportunity, to small investors, to acquire property, in the form of units, without much difficulty, that provides regular, that provides growth, that provides liquidity, that provides safety, that provides diversification, investment in mutual fund, is a indirect investment, ये तो आपके पास skill नहीं है, आपके पास knowledge इतनी नहीं है, आप सब को track नहीं कर सकते, आप तो ऐसी मरे हुए हो, आप जब आपको घर पहुंचते हो, काम करके तो आपको अपना घर ही पता हो काहा है, इतने में आपको लगता है, कि आप खुद अपनी security को select कर सकते हो, investment in mutual fund is a indirect investment, why to invest in mutual funds, पेटे, ये हम देखें के, because there are so many advantages of mutual fund, so that's why I have to invest in mutual fund, ठीका जी, तो हम invest करेंगे, अभी आ रहे हैं, अभी आ रहे हैं, मैंने आपको कुछ बाते बताई थी, कि 14 अक्षा, 14 अक्षा, हाँ बैटे, मैंने बताया थी, अभी देख लेते हैं, अभी देख लेते हैं, अलगा schemes बताई थी, वह हम discuss करेंगे, आप पहले आ गई हैं, बैटे, एक वीडियो जिखा रहा है, वीडियो क्या, SBI मीच्यो खंड के साइट पे चला गया हम है, यहां देखे क्या लिखा है, 50 schemes, 50 तरह की schemes अभाई साइ, SBI focus equity fund, ठीक है, SBI small cap fund, SBI contra fund, SBI equity hybrid fund, SBI magnum tax gain scheme, SBI consumption opportunity fund, SBI magnum equity ESG, इसका मतलब यह सब अलग अलग तरह की schemes से हम इनको discuss करेंगे, हम सबको discuss करेंगे, आप बिल्कुल tension ना लेगा, मैं सबको discuss करूँगा, मैं जस एक idea दे रहा हूं कि है क्या, बस एक दो बाते और बतानी है, फिर मैं आज की lecture को complete मानूँगा, मैंने पहली बात आपको यह बता Please read all scheme related documents carefully before investing, यह आप sentence लिखने है, बहुत अच्छा रहे है, सर यह sentence paper में आएगा, नहीं, सर यह लिखना है paper में, नहीं, सर फिलम क्यो लिखे, पेटे, understanding पड़ेगी, आप इतनी सारी बाते मात, बुझो चुक्चा ब लिखो, ठीक है जी, second point, second point तो मैंने यह लिखाया कि पे इसा कहते है, चंचल सभाव का है, लक्षमी जी बड़ी चंचला है, बड़ी बड़ी जल्दी आगी पुछी होती रहती है, मतलब आज आए, कलवाए, परसो आए, तरसो आए, चेल होती रहती है, इसलिए तो निवाली में सब चंचला की पूझा करते है, लक्षमी मा की by investing in mutual fund, so second point, it is nice to earn money and become rich, but it will be more nice to grow richness by investing that money, ये sentence है पेटे मुझे अच्छा लगा, इसलिए मैने लिखा, और एक बाद और लगिया ची, की do not, do not, put your trust in money, पैसे में विश्वास मत करूँ, पैसे को ट्रस्ट में डालो, ट्रस्ट, मैंने वैसे ट्रस्ट यहाँ पे बाद रूगिया, तो मैंने लिखा, do not put your trust in money, rather put your money in trust, तो मैं अच्छा sentence लगा, मैं इसको भी explain करूँगा, आप लिख ले, do not put your trust in money, rather put your money in trust, ठीके जी, मैं आगया जी, आगे ये बात मैं बता जोगो, it is a pool of funds, mango people, mutual funds have different schemes, यह भी बात मैंने बताई है, हम discuss करेंगे, जब हम schemes करेंगे, कि कोन सी scheme किसको लेनी चाहिए, कैसे पता चलेगा, मैं वहाँ पर movie की बात करूँगा, सल्मान खान की, एक movie आई थे मुझ से शादी करोगे, देखेंगे बेटे, अभी दी देख रहें, वहाँ देखेंगे, वहाँ पर देखेंगे, उसके बाद हम, हम क्या करने वाले हैं, हम return निकालेंगे, की return कैसे calculate करते हैं, यह साही बात में एक्स लेक्चर में है, तो मैं व एक स्टेथ को लोगा, structure और mutual fund, फिर उसके बाद benefits और mutual fund, advantages, risk और चलते जाएंगे बेटे, be happy, be jolly, be cheers.